C R E common recruitment examination का जब से फॉर्म आया है, तब से सारे स्टूडेंट DOMAIN SPECIFIC SUBJECT को लेकर काफ़ी कंफ्यूज हैं। वे इस बात को लेकर बेहद चिंतित हैं कि आखिर DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में किस प्रकार के प्रश्न रहेंगे, उसका टॉपिक्स क्या होगा और DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में जो है सो प्रश्न का लेवल क्या रहेगा। तो फ्रेंड्स, अभी के इस वीडियो के सेक्शन में हम लोग उन सारी दुविधा को दूर करेंगे, सारे कन्फ्यूजन को समाप्त करेंगे, सारा डाउट क्लियर होगा। और ख़ास करके यदि आप lower divisional clerk, upper divisional clerk और data entry grade, grade A post के लिए AIIMS CRE के अंतर्गत अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन दिए हैं तो आपके लिए यह वीडियो काफ़ी फ्रूटफुल होने वाला है। तो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं Knowledge Track 24 YouTube channel. यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में यह ज़रूर कमेंट करें कि आपने CRE common recruitment examination AIIMS के लिए किस पद हेतु अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल किया है। तो फ्रेंड्स, हम लोग 100% प्रूफ के साथ देखने वाले हैं ताकि आपका सारा कन्फ्यूजन जो है वो समाप्त हो जाए। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग लोअर डिविजनल क्लर्क या फिर जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट पोस्ट की बात कर लेते हैं। AIIMS CRE के अंतर्गत जो है junior administrative assistant, lower divisional clerk या फिर जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट पद में आपके जो DOMAIN SPECIFIC SUBJECT होंगे उसमें जनरल मैथ और इंग्लिश से प्रश्न रहेंगे। बिल्कुल स्पष्ट रूप से लिख दिया गया है, एम्स के द्वारा जो ये सिलेबस जारी किया गया है उसमें ये देखिए स्पष्ट रूप से लिख दिया गया है जनरल मैथ एंड इंग्लिश। तो जनरल मैथ और इंग्लिश जो है आपका DOMAIN SPECIFIC SUBJECT रहेगा। मे भी ऐसा पॉसिबल है, यूँ कहिए जैसा कि एम्स दिल्ली के कुछ स्टाफ के द्वारा संपर्क करने के बाद इस बात का पूर्ण रूप से अब पता चल गया है कि DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में जनरल मैथ और इंग्लिश के अंतर्गत कुल 20 और 20 अर्थात 20-20 प्रश्न जो हैं 20-20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 20 क्वेश्चन आपके जनरल मैथ से रहेंगे और 20 क्वेश्चन आपके जनरल इंग्लिश से रहेंगे। अब बात बच गई जनरल मैथ क्या होता है, तो आप तो जानते ही होंगे, लेकिन जो नए स्टूडेंट हैं उनको यह समझना काफ़ी आवश्यक है कि जनरल मैथ में का अर्थ है एडवांस मैथ से हटकर। जनरल मैथ के अंतर्गत आप average, discount, profit and loss, percentage, time and work इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन बनाते हैं। जनरल कंपटीशन में जो आपका अर्थमेटिक्स से रिलेटेड प्रश्न जो होता है वो जनरल मैथ के अंतर्गत आ जाता है। इसमें आपका एडवांस मैथ का सेक्शन नहीं पढ़ना होता है। और इंग्लिश के अंतर्गत तो आप जानते ही होंगे, खास करके यदि आप कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट हैं तो आप एसएससी के सेट को देखिए। एसएससी का जो lower divisional clerk LDC ten plus two स्तर का जो प्रश्न पत्र होता है, जिसमें कि postal assistant, lower divisional clerk और जो भी सेक्रेटेरिएट स्तर के पद होते हैं, SSC ten plus two level का जो एडवर्टाइजमेंट के अंतर्गत क्वेश्चन आप देखे होंगे, हर साल इसका एग्जामिनेशन होता है। एसएससी, सेंट्रल एसएससी की मैं बात कर रहा हूँ, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की मैं बात कर रहा हूँ, तो उसके प्रश्न पत्र को देखिए, मार्केट में भी अवेलेबल है। आपको काफ़ी इस बात का पता चल जाएगा कि उसमें आखिर जनरल इंग्लिश और जनरल मैथ से प्रश्न किस प्रकार के होते हैं। यदि आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि उसमें इंग्लिश में जो है वोकेबुलरी के सेक्शन के साथ साथ कंप्रीहेंसिव टाइप के एवं ग्रामर से रिलेटेड प्रश्न होते हैं। ग्रामर में आपका आर्टिकल, कॉमन एरर, यूँ कहें तो पार्ट्स ऑफ स्पीच, यूँ कहें तो पूरे ग्रामर, ग्रामर तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। और यदि आपको कन्फ्यूजन है तो आप सेट को देख सकते हैं। एसएससी के द्वारा पूछा गया जो सेट होता है उसमें ग्रामर से जो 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 मेन टॉपिक्स हैं उसे आप देख लें। ग्रामर में जो है आपका वोकेबुलरी कंप्रीहेंशन के अंतर्गत आ जाता है, यूँ कहें तो वोकेबुलरी हो गया। वोकेबुलरी के बाद आपका एंटोसेनो, ये सब जितने टॉपिक्स हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये सभी जो है आपको पूछे जाएंगे इंग्लिश के अंतर्गत। और जनरल मैथ भी हमने बता ही दिया। अब इसके बाद हम लोग इस चीज़ को देख लेते हैं कि इसका क्वेश्चन जो आएगा वो बिलिंगुअल में होगा, हिंदी और इंग्लिश में, यह भी आप जान ही रहे होंगे। इसके बाद फिर जो है हम आपको ये भी बता दें कि इसका जो एग्जामिनेशन होने वाला है यह हंड्रेड परसेंट आप श्योर रहिए, हंड्रेड परसेंट निश्चिंत रहिए कि एग्जामिनेशन जो है अपने समय से होने वाला है। एग्जामिनेशन में कोई कन्फ्यूजन नहीं रह गया है, एग्जामिनेशन बिल्कुल एकदम समय से होने वाला है। और वैसे फ्रेंड्स जो कि यह सोच रहे होंगे कि आखिर क्या एग्जामिनेशन का डेट बढ़ जाएगा, तो बिल्कुल नहीं फ्रेंड्स, एग्जामिनेशन का डेट जो है बिल्कुल नहीं बढ़ने वाला है। अभी तक की जो भी गतिविधियां चल रही है उसमें जो है स्पष्ट रूप से यह क्लियर है कि 12 दिसंबर का जो है आपका एग्जामिनेशन आने का एडमिट कार्ड आने वाला है। 12 दिसंबर को बिल्कुल युद्ध स्तर पर समझिए तैयारी की जा रही है कि आपका एडमिट कार्ड जो है उस रोज़ से डाउनलोड होना शुरू हो जाए और 18 और 20 दिसंबर को आपका एग्जामिनेशन ले लिया जाए, क्योंकि मिनिस्ट्री की तरफ से काफ़ी प्रेशर एम्स दिल्ली को दिया गया है कि आप हर हाल में एग्जामिनेशन ले लीजिए। इसके बाद देखिए ये प्रूफ के साथ हम लोग यहाँ आपको दिखा रहे हैं data entry operator grade A. तो data entry operator grade A जिसका की चर्चा हम लोगों ने अभी शुरू में ही किया था, तो डाटा एंट्री ग्रेड ए में ही जो है, ए में भी जो है ठीक उसी तरह से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे जैसे कि हम लोग, जैसा कि हम लोगों ने LDC post के लिए देखा था जनरल मैथ और इंग्लिश। तो आपने स्पष्ट रूप से देख लिया कि डाटा एंट्री ऑपरेटर पद के लिए भी जनरल मैथ और इंग्लिश जो है वो DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में जो है पूछे जाएँगे। DATA ENTRY OPERATOR <coughs> का पद जो है वो भी आपका इंटरमीडिएट स्तर पर ही पद होता है। अब इसके बाद फिर हम लोग ये देख लीजिए सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के बारे में। देखिए सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट जो है उसके लिए हम लोग भी हम लोग देख लेते हैं कि सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट में जिसे कि आप यूडीसी कहते हैं उसमें DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में कैसे प्रश्न पत्र रहेंगे। तो ये आपके स्क्रीन पे रहा, आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे senior senior administrative assistant upper divisional clerk या फिर सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट यूडीसी। विभिन्न प्रकार के आप देखे होंगे कि जो सेट में भी प्रश्न आता है यूडीसी स्तर का, जो कि एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो आपका सेंट्रल एसएससी है उसमें ग्रेजुएशन लेवल के स्तर का यह पद है। AIIMS में सीआरई एडवर्टाइजमेंट के अंतर्गत भी एम्स चाहे वो आपका कल्याणी हो या फिर एम्स देवघर हो या फिर जहाँ जहाँ भी इस एम्स के लिए यूडीसी पोस्ट का ऑनलाइन एप्लीकेशन लिया गया है उसमें भी ग्रेजुएशन जो है इसका मिनिमम योग्यता है, मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है। तो senior administrative assistant upper divisional या फिर यूडीसी पोस्ट आप कहिए, इसका भी जो है DOMAIN SPECIFIC SUBJECT जो है उसमें जनरल मैथ और इंग्लिश से प्रश्न रहेंगे। ये देखिए स्क्रीन पे जनरल मैथ और इंग्लिश आपको बिल्कुल स्पष्ट नज़र आ रहा होगा, जनरल मैथ एंड इंग्लिश। तो फ्रेंड्स कंक्लूजन के रूप में आपने ये देखा कि चाहे आप यूडीसी या फिर LDC या फिर DATA ENTRY OPERATOR, चूँकि ये तीनों जो हैं एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के अंतर्गत पद आते हैं, कनिष्ठ प्रशासनिक सहायक, वरिष्ठ प्रशासनिक सहायक एवं DATA ENTRY OPERATOR, ये सभी एडमिनिस्ट्रेशन में हेल्प करते हैं। तो कहीं पर भी एडमिनिस्ट्रेशन का जो सेक्शन होता है उस उसमें जो है इन पोस्ट की पोस्टिंग होती है। तो इन तीनों का सिलेबस जो है एम्स दिल्ली सीआरई का जो यह एग्जामिनेशन होने वाला है, जिसमें कि एम्स दिल्ली के द्वारा अब पूर्ण रूप से डिक्लेयर कर दिया गया है, जिसमें कि कोई कन्फ्यूजन एवं दुविधा नहीं है। तो आप यह निश्चित रूप से अब समझ गए होंगे कि इन तीनों पोस्ट के लिए जो DOMAIN SPECIFIC SUBJECT है उसमें जनरल मैथ और इंग्लिश से ही प्रश्न पूछे जाएँगे। तो फ्रेंड्स आप कंफ्यूज ना होइए, किसी भी इधर उधर की बातों में ना लगिए, जनरल और मैथ और इंग्लिश पे बिल्कुल फोकस कर दीजिए। DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में आपको इसी से प्रश्न पूछे जाएँगे। और पार्ट ए का जो सेक्शन है उसे तो आप बिल्कुल जानते ही होंगे, जिसमें कि 40 प्रश्न होंगे, 45 मिनट का समय दिया जाएगा और वे 40 प्रश्न जो हैं वो जनरल नॉलेज एंड कंप्यूटर से 10 प्रश्न रहेंगे, जनरल इंटेलिजेंस जिसे आप रीजनिंग कहते हैं उससे 10 प्रश्न रहेंगे, इसके बाद क्वांटिटी एप्टीट्यूड जिसे कि आप मैथ कहते हैं उससे 10 प्रश्न रहेंगे और इंग्लिश या हिंदी आप कोई भी एक आपको सेलेक्ट करना होगा, चाहे आप इंग्लिश को भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप हिंदी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप दोनों को देख लीजिएगा ओपन करके कि आपका जो है किसमें जो है इजी आप फील करते हैं या फिर आपका कौन सा सेक्शन जो है अच्छा है, मजबूत है, आप किसमें सारे प्रश्नों को इजी वे में एवं सटीक जो है आंसर दे सकते हैं, उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यदि आपका इंग्लिश अच्छा है तो आप इंग्लिश को सेलेक्ट कीजिए, यदि आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो आप हिंदी को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो 10 प्रश्न जो है उसमें इंग्लिश या हिंदी से प्रश्न रहेंगे। तो उधर जो है कहने का अर्थ ये हो गया कि पार्ट ए में जीके एवं कंप्यूटर नॉलेज से 10 क्वेश्चन, मैथ से 10 क्वेश्चन, रीजनिंग से 10 क्वेश्चन और हिंदी और या इंग्लिश से 10 क्वेश्चन, कुल 40 क्वेश्चन आपके 45 मिनट के हो गए। और पार्ट टू में फिर 45 मिनट के लिए सिर्फ आपका जनरल मैथ और इंग्लिश से प्रश्न रहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आपका कन्फ्यूजन नौ दो ग्यारह हो गया होगा, अब आपके सारे डॉट जो है वो समाप्त हो गए होंगे। अब आपको किसी भी प्रकार की एग्जामिनेशन स्कीम स्कीम अर्थात यूँ कहें तो एग्जामिनेशन में किस विषय से और किस टॉपिक से प्रश्न रहेंगे, इसमें कन्फ्यूजन नहीं रही होगी। खास करके यदि आप इन दोनों तीनों post के लिए junior administrative assistant, senior administrative assistant और data entry operator grade A के लिए अप्लाई किए हैं। तो फ्रेंड्स <clears throat> उम्मीद करता हूँ कि अब आप निश्चित रूप से अच्छे ढंग से अपनी पढ़ाई पे फोकस करेंगे। किस प्रश्न, कैसा प्रश्न पूछा जाएगा और किस टॉपिक से प्रश्न रहेंगे ये आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा। तो फिर मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट सेशन में। यदि आप पहली बार आए हैं तो वीडियो को कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें कि अब आपका कन्फ्यूजन समाप्त हुआ या फिर नहीं। साथ ही साथ यह भी आप ज़रूर बताएँ कि आपको यदि कन्फ्यूजन है या फिर आपने किस post के लिए AIIMS CRE के अंतर्गत अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन दिया है। देखिए सारे post के लिए ये फार्मूले लागू नहीं है, सारे post के लिए एग्जामिनेशन स्कीम लागू नहीं है। तो फिर आप ने यदि टेक्निकल post के लिए अप्लाई किया है, जैसे मान लीजिए एक एज ए एग्जांपल में स्टाफ नर्स, यदि आप स्टाफ नर्स हैं और आप सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के रूप में अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन दिया है तो 40 मार्क्स तो आपका पार्ट ए का रहेगा ही, और 40 सॉरी 40 क्वेश्चन तो आपका पार्ट ए का रहेगा ही 40 मार्क्स का, और 40 क्वेश्चन जो है आपके नर्सिंग से पूछे जाएंगे, वही आपका DOMAIN SPECIFIC SUBJECT हो गया। इसी प्रकार से <clears throat> मान लीजिए आपने टेक्नीशियन या फिर यूँ कहें तो टेक्निकल असिस्टेंट के रूप में अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल किया है, तो आपको जो है DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में आपने अपने लेवल पे आप जब टेक्निकल एजुकेशन ले रहे थे तो उसके अंतर्गत आपने जो पढ़ाई की है, आपका जो एक्सपीरियंस है, आपका जो सब्जेक्ट है, उससे प्रश्न रहेंगे। तो कहने का अर्थ यह है कि यदि आप टेक्निकल फील्ड से हैं तो फिर आपका जो अपना फ़ील्ड जिसमें कि आपने पढ़ाई की है, उससे जो है आपको प्रश्न DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में पूछे जाएँगे। हालाँकि AIIMS CRE के अंतर्गत जो है यह विविधता है। यह विविधता इसलिए है क्योंकि सारे post का डिक्लेरेशन कर दिया गया है कि किस post में एग्जामिनेशन स्कीम में DOMAIN SPECIFIC SUBJECT में भी क्या पूछा जाएगा और उसमें टॉपिक भी क्या रहेंगे, यह भी जो है बिल्कुल अब स्पष्ट हो गया है। तो यदि आप उलझन में हैं या फिर आपको किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन हो रहा है तो निश्चित रूप से आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें कि आपने किस पद के लिए ऑनलाइन आवेदन दिया है और आपको किस चीज़ के लिए कन्फ्यूजन हो रहा है। तो फ्रेंड्स, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।